Hey guys, welcome to the session. आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं general studies के mcqs के पार्ट एटीन का, जिसमें पहला क्वेश्चन है आज का, जंगल या वन विषय भारतीय संविधान की किस अनुसूची में वर्णित है? In which schedule of the Indian constitution the subject of forest is mentioned? चौथी अनुसूची, पांचवी, छठी या सातवीं अनुसूची। फोर्थ शेड्यूल, फिफ्थ, सिक्स और सेवन शेड्यूल। तो जंगल या वन का जो विषय है भारतीय संविधान की किस अनुसूचित में वर्णित किया गया है ये बताना है। तो ये वर्णित है सातवीं अनुसूची में, आंसर इसका डी हो जाएगा। फॉरेस्ट से रिलेटेड जो भी वर्णन है वो संविधान की सातवीं सातवीं अनुसूची में है, डी आंसर है इसका। जंगल या वन विषय भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के समवर्ती सूची में वर्णित है। तो सातवीं अनुसूची की समवर्ती सूची में वर्णित है। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा जाता है कि किस सूची में है, समवर्ती सूची में। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा वन विषय को राज्य सूची में से समवर्ती सूची में स्थानांतरित कर दिया गया था। कब? बयालीसवें संशोधन संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा। पहले ये, इससे पहले किसका था? ये राज्य का विषय था, राज्य सूची में था, उसके बाद समवर्ती सूची में स्थानांतरित कर दिया गया। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। Consider the following statement. ली ना की स्थिति में पूर्व मध्य विषुवतीय प्रशांत, सॉरी, ला नीना की स्थिति में पूर्व मध्य विषुवतीय प्रशांत महासागरीय क्षेत्र में समुद्री सतही तापमान औसत से निम्न रहता है। अल नीनो की स्थिति में पूर्वी उष्णकटिबंधीय प्रशांत महासागर में सतही जल के तापमान में असामान्य रूप से वृद्धि होती है। उपयुक्त में से कौन सा कौन से कथन सही है ये बताना है। Consider the following statements. In La Nina condition, sea surface temperature are below average in the east central equatorial Pacific. In the event of an El Nina, there is an unusually high rise in surface water temperature in the eastern tropical Pacific Ocean. Which of the above statements is or are correct? सही आंसर देना इसमें से कौन कौन से सही स्टेटमेंट हैं। तो इसमें दोनों सही हैं, पहला भी और दूसरा भी। आंसर हो जाएगा इसका सी। लानीना घटना के समय पूर्व मध्य विषुवतीय प्रशांत महासागर क्षेत्र में समुद्री सतही तापमान यानी कि समुद्र की सतह का जो तापमान है वो औसत से निम्न रहता है। और अल नीना की स्थिति में पूर्वी उष्णकटिबंधीय प्रशांत महासागर में सतही जल के तापमान में असामान्य रूप से वृद्धि होती है। तो अल नीना गर्म और जो ला नीना है वो ठंडा, इस टाइप से समझ सकते हैं। राष्ट्रीय फॉरेंसिक विज्ञान विश्वविद्यालय की स्थापना किस वर्ष की गई थी? In which year was the National Forensic Science University established? 2017, 2018, 2019 या 2020। राष्ट्रीय फॉरेंसिक विज्ञान विश्वविद्यालय की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो ये की गई 2020 में। आंसर इसका डी हो जाएगा, राष्ट्रीय फॉरेंसिक विज्ञान विश्वविद्यालय 2020।
राष्ट्रीय फॉरेंसिक विज्ञान विश्वविद्यालय की स्थापना 2020 में की गई। ये भारत सरकार द्वारा देश और दुनिया भर में फॉरेंसिक विशेषज्ञों की बढ़ती मांग को पूरा करने के उद्देश्य से स्थापित किया गया। छत्तीसगढ़ के किन दो बाघ अभयारण्यों को सामुदायिक वन संसाधन अधिकार प्राप्त है? Which two tiger reserves of Chhattisgarh have community forest resource rights? Achanakmar बाघ अभयारण्य, बांधवगढ़ बाघ अभयारण्य, उदंती सीता नदी बाघ अभयारण्य, इंद्रावती बाघ अभयारण्य या मेलघाट बाघ अभयारण्य, इनमें से कौन से सही हैं? जिनको जो इनमें से दो हैं कोई, जिनको बाघ अभयारण्य के जो सामुदायिक वन संसाधन अधिकार प्राप्त हैं। इन पांचों में से बताना है कौन से दो को सामुदायिक वन संसाधन अधिकार प्राप्त हैं। तो इसमें फर्स्ट और थर्ड को प्राप्त हैं, अचानकमार बाघ अभयारण्य और उदंती सीता नदी बाघ अभयारण्य। फर्स्ट एंड थर्ड का मतलब हो जाएगा answer C, sorry B, B answer है इसका फर्स्ट एंड थर्ड। छत्तीसगढ़ के दो बाघ अभयारण्यों अचानकमार बाघ अभयारण्य एवं उदंती सीता नदी बाघ अभयारण्य को सामुदायिक वन संसाधन अधिकार प्राप्त हैं। सामुदायिक वन संसाधन क्षेत्र सामान्य वन भूमि होते हैं जिन्हें किसी विशेष समुदाय द्वारा स्थायी उपयोग हेतु पारंपरिक रूप से आरक्षित और संरक्षित किया जाता है। अलकनंदा नदी का उद्गम किस हिमनदी से होता है? हिमनद से होता है, sorry. From which glacier does the Alaknanda river originate? Satopanth हिमनद, पिंडारी हिमनद, बंदरपूंछ हिमनद और चोराबाड़ी हिमनद। जो अलकनंदा नदी है उसका उद्गम किस नदी से होता है, यानी कि कहाँ से वो निकलती है? तो ये सतोपंथ हिमनद से निकलती है अलकनंदा नदी, ये आंसर हो जाएगा इसका। अलकनंदा का उद्गम होता है सतोपंथ हिमनद से। ये उत्तराखंड में है सतोपंथ हिम, हिमनद, वहाँ से इसका उद्गम होता है। और अलकनंदा नदी देवप्रयाग में भागीरथी नदी से मिलती है, जिसके बाद इसे गंगा कहा जाता है। तो देवप्रयाग के बाद ये भागीरथी से मिलकर गंगा कहलाती है और यह गंगा की प्रमुख सहायक नदियों में से एक है। इसकी प्रमुख सहायक नदियां हैं मंदाकिनी और नंदाकिनी पिंडर। अलकनंदा की मंदाकिनी, नंदाकिनी और पिंडर, और ये भागीरथी से मिलती है कहाँ पर? देवप्रयाग में, और फिर गंगा कहलाती है। नव उदारीकरण का सिद्धांत किन तथ्यों पर आधारित है? On what facts is the theory of neo neo liberalisation based? नव उदारीकरण या नियो लिबरलाइजेशन जो है किस सिद्धांत पर आधारित है, किस तथ्यों पर आधारित है? यह विकास में राज्य की भूमिका को सीमित रखते हुए मुक्त पूंजी बाजार को विकास का प्रेरक मानता है। यह राज्य की भूमिका को इस हेतु अनुकूल दशाओं के सृजन तक ही सीमित मानता है। इसे वॉशिंगटन आम सहमति भी कहते हैं एवं इसके प्रस्तावक जॉन विलियमसन हैं। विलियमसन हैं, जॉन विलियमसन। तो इसमें से कौन से सही है ये बताना है। इसमें सभी ठीक हैं, पहला, दूसरा और तीसरा, तो डी आंसर हो जाएगा इसका।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। Consider the following statement. Central bank digital currency केंद्रीय बैंक द्वारा जारी और समर्थित वैध मुद्रा है। फिएट मुद्रा राष्ट्रीय मुद्रा होती है जो किसी वस्तु की कीमत पर नहीं आंकी जाती। दोनों में से कौन सा सही है बताना है। Central bank digital currency is a legal currency issued and backed by a central bank. Fiat currency is the national currency that is not pegged by the price of a commodity. Which of the above statements is or are correct? तो इस दोनों में से बताइए कौन सा करेक्ट है। दोनों करेक्ट है इसमें, पहला और दूसरा आंसर सी हो जाएगा इसका। Central bank digital digital currency कागजी मुद्रा का डिजिटल रूप है एवं यह केंद्रीय बैंक द्वारा जारी और संचालित होती है। फिएट मुद्रा राष्ट्रीय मुद्रा होती है जो किसी वस्तु जैसे सोने या चांदी की कीमत पर नहीं आंकी जाती है। निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने उत्संस्करण की अवधारणा दी? Which one of the following scientist gave the concept of acculturation? Acculturation की जो अवधारणा है या उत्संस्करण की अवधारणा किसने दी? John Wesley Powell, Richard Alba, Peter Abel या सोरोकिन पार्सन्स। चारों में से बताइए किसने उत्संस्करण की अवधारणा दी थी? तो ये दी है जॉन वेस्ले पॉवेल ने। ये आंसर हो जाएगा जॉन वेस्ले पॉवेल, जिसने उत्संस्करण की अवधारणा दी। उत्संस्करण की अवधारणा 1980 में अमेरिकी भूविज्ञानी जॉन वेस्ले पॉवेल द्वारा अमेरिकी ब्यूरो ऑफ एथनोलॉजी के एक रिपोर्ट में दी गई थी। उत्संस्करण एक प्रक्रिया है जिसमें एक संस्कृति का व्यक्ति या समूह दूसरी संस्कृति के संपर्क में आता है और अपनी विशिष्ट पहचान बनाए रखते हुए दूसरों के मूल्यों और प्रथाओं को अपनाता है। यानी कि एक संस्कृति का दूसरे संस्कृति के मूल्यों और प्रथाओं को अपनाता है और अपनी भी, अपनी भी और दूसरे की भी रक्षा करता है। ज्वार नदमुख, आर्द्रभूमि और मैंग्रोव किस पारितंत्र के अंतर्गत आते हैं? Under which ecosystem do estuaries, wetlands and mangrove comes? जलीय पारितंत्र, संक्रमणकालीन जलीय पारितंत्र, सागरीय पारितंत्र या इनमें से कोई नहीं। Aquatic ecosystem, transitional eco aquatic ecosystem, ocean ecosystem और नन ऑफ द अबव. ज्वार नदमुख, आर्द्र भूमि और मैंग्रोव किस पारितंत्र के अंतर्गत आते हैं? Under which ecosystem do estuaries, wetlands and mangrove comes? ये संक्रमणकालीन जलीय पारितंत्र के अंतर्गत आते हैं, यानी कि ट्रांजिशनल एक्वेटिक इकोसिस्टम। ज्वार नदमुख, आर्द्रभूमि और मैंग्रोव पारितंत्र जो है संक्रमणकालीन जलीय पारितंत्र के अंतर्गत आते हैं, तो बी आंसर इसका हो जाएगा। अगला है, भारत के किस शास्त्रीय नृत्य का एक अन्य नाम दासी अट्टम भी है? Which classical dance of India has another name Dasi Attam? Kathakali, Bharatanatyam, Kuchipudi या सत्रिया।
कथकली, भरतनाट्यम, कुचिपुड़ी या सत्रिया में से बताएंगे किसका दूसरा नाम दासी अट्टम भी है। तो भरतनाट्यम को दासी अट्टम भी कहा जाता है। भरतनाट्यम का दूसरा नाम क्या है? दासी अट्टम। भारत के शास्त्रीय नृत्य भरतनाट्यम का एक अन्य नाम दासी अट्टम भी है। इसका उल्लेख नंदीकेश्वर की पुस्तक अभिनव दर्पण में मिलता है। तो भरतनाट्यम को दासी अट्टम किस पुस्तक में कहा गया है? भर अभिनव दर्पण में। निम्नलिखित में से किसके द्वारा वित्तीय समावेशन सूचकांक जारी किया जाता है? Financial inclusion index is released by which of the following? NITI Aayog, Bharatiya reserve bank, वित्त मंत्रालय या विश्व बैंक। किसके द्वारा वित्तीय समावेशन सूचकांक जारी किया जाता है? नीति आयोग के, भारतीय रिजर्व बैंक, वित्त मंत्रालय या विश्व bank. NITI Aayog, reserve bank of India, finance ministry या वर्ल्ड बैंक किसमें से वित्तीय समावेशन सूचकांक यानी कि फाइनेंशियल इंक्लूजन इंडेक्स रिलीज किया जाता है? ये भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा किया जाता है। बी आंसर हो जाए इसका, भारतीय रिजर्व बैंक। भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा समग्र वित्तीय समावेशन सूचकांक जारी किया जाता है। इसे आरबीआई द्वारा वर्ष 2021 में बिना किसी आधार वर्ष के विकसित किया गया था और प्रत्येक वर्ष जुलाई में प्रकाशित किया जाता है। निम्नलिखित में से किसे लद्दाख के सर्वोच्च नागरिक सम्मान डीपाल आर एन जी एम डस्टन पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया? Who among the following has been conferred with Ladakh highest civilian honour Deepal R N Gam Dustan award 2022? Narendra Modi, Dalai Lama, Draupadi Murmu या वेंकैया नायडू। चारों में से बताइए किसको लद्दाख का सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया गया है? तो ये दिया गया है दलाई लामा को। बी आंसर हो जाएगा इसका, लद्दाख का सर्वोच्च नागरिक सम्मान। हाल ही में तिब्बती आध्यात्मिक गुरु दलाई लामा को मानवता की सेवा के क्षेत्र में उनके योगदान के लिए लद्दाख के सर्वोच्च नागरिक सम्मान डीपाल आर एन जी एम डस्टन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। बी आंसर। हाल ही में खबरों में रहा गिंडी राष्ट्रीय उद्यान निम्नलिखित में से किस राज्य में अवस्थित है? Guindy national park which was in the news recently is located in which of the following state? Tamil Nadu, Kerala, Telangana या कर्नाटक। गिंडी राष्ट्रीय उद्यान अभी जो खबरों में था निम्नलिखित में से किस राज्य में अवस्थित है? तमिलनाडु, केरल, तेलंगाना या कर्नाटक में से बताना है। तो ये तमिलनाडु में स्थित है गिंडी राष्ट्रीय उद्यान, तमिलनाडु। ए आंसर हो जाएगा इसका। गिंडी राष्ट्रीय उद्यान तमिलनाडु राज्य में अवस्थित है। यह भारत का आठवां सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है और उन चुनिंदा राष्ट्रीय उद्यानों में से भी एक है जो शहर के अंदर अवस्थित है। यह चेन्नई के महानगरीय क्षेत्र के मध्य में स्थित है।
निम्नलिखित में से किस संस्थान ने मवेशियों के गांठदार त्वचा रोग के लिए एक स्वदेशी टीका विकसित किया है? Which of the following institutes has developed an indigenous vaccine for lumpy skin disease या एलडीएस ऑफ कैटल? जो लंपी स्किन डिजीज आजकल चल रहा है, गांठदार त्वचा रोग, उसके लिए एक स्वदेशी टीका विकसित किया है। किस संस्थान ने किया है? आईसीएआर, आईसीएमआर, डीआरडीओ या एम्स? ये आईसीएआर ने विकसित किया है, ये आंसर हो जाएगा इसका। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद यानी आईसीएआर के दो संस्थानों ने मवेशियों के गांठदार त्वचा रोग, जो लंपी स्किन डिजीज जिसको कहा जाता है, उसके लिए एक स्वदेशी टीका विकसित किया है। हाल ही में रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी डीआरडीओ के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Recently who has been appointed as the new chairman of Defence Research and Development Organisation? K Sivan, Mylswamy Annadurai, Tessy Thomas, Samir V Kamat. DRDO यानी रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो समीर वी कामत को नियुक्त किया गया है। डी आंसर है इसका, समीर वी कामत। हाल ही में देश के प्रतिष्ठित वैज्ञानिक डॉक्टर समीर वी कामत को रक्षा अनुसंधान और विकास विभाग का सचिव तथा रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानी डीआरडीओ का अध्यक्ष बनाया गया है। डॉक्टर समीर कामत डीआरडीओ के वर्तमान अध्यक्ष जी सतीश रेड्डी की जगह लेंगे। तो वर्तमान में अध्यक्ष कौन है डीआरडीओ के? जी सतीश रेड्डी, और उनकी जगह बनेंगे डॉक्टर समीर कामत। इसके अलावा कामत को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह का राज, राजनाथ सिंह का वैज्ञानिक सलाहकार भी नियुक्त किया गया है। ये भी चीज़ याद रखनी है। वे अगले आदेश या फिर साठ वर्ष की आयु पूरी करने तक इस पद पर रहेंगे। हालांकि इससे पहले इन्हें नेवल सिस्टम्स एंड मटेरियल्स प्रभाग महानिदेशक एक जुलाई 2017 में नियुक्त किया गया था। उनका पूरा नाम डॉक्टर समीन, समीर वेंकटपति कामत है। अच्छी इन्फॉर्मेशन है, याद रखेंगे। राष्ट्रीय लघु उद्योग दिवस कब मनाया जाता है? When is the National Small Industries Day celebrated? पाँच सितंबर, सोलह सितंबर, तीस अगस्त या दो अक्टूबर। राष्ट्रीय लघु उद्योग दिवस कब मनाया जाता है? When is the National Small Industries Day celebrated? पाँच सितंबर, सोलह सितंबर, तीस अगस्त या दो अक्टूबर। तो ये मनाया जाता है तीस अगस्त को। सी आंसर हो जाएगा इसका, राष्ट्रीय लघु उद्योग दिवस तीस अगस्त। जो भारतीय समाज है उसमें छोटे और लघु उद्योगों के महत्व को मान्य देने के मान्यता देने के लिए प्रतिवर्ष तीस अगस्त को राष्ट्रीय लघु उद्योग दिवस मनाया जाता है। ये दिवस आम लोगों को रोजगार प्रदान करने में छोटे व्यवसायों के महत्व को मान्यता प्रदान करता है और उन्हें प्रोत्साहित करने हेतु समर्पित समर्पित है। तीस अगस्त 2001 को लघु उद्योग मंत्रालय ने नई दिल्ली में लघु उद्योग उद्यमियों के लिए एक लघु उद्योग सम्मेलन आयोजित किया था। साथ ही लघु उद्योग के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार भी प्रदान किए गए। तभी से प्रतिवर्ष तीस अगस्त को राष्ट्रीय लघु उद्योग दिवस का आयोजन किया जाता है।
निम्नलिखित में से कौन सा देश शंघाई सहयोग संगठन शिखर सम्मेलन 2020 का मेजबान है? Which of the following country is the host of Shanghai Cooperation Organisation Summit 2022? Uzbekistan, Bharat, Sri Lanka या चीन? कौन सा देश शंघाई सहयोग संगठन शिखर सम्मेलन 2022 का मेजबान है? तो यह है उज्बेकिस्तान इसका मेजबान, ये आंसर हो जाएगा। सितंबर 2022 में S E S C O शिखर सम्मेलन उज्बेकिस्तान के समरकंद में आयोजित किया जाएगा, जहां एस सी ओ में दो नए सदस्य ईरान और बेलारूस के शामिल होने की संभावना है। एस सी ओ शिखर सम्मेलन से पूर्व वाराणसी को एस सी ओ क्षेत्र की पहली पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी 2022-23 के लिए चुना गया। भारत वर्ष 2023 में एस सी ओ शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा। तो अभी कौन कर रहा है? उज्बेकिस्तान, और 23 में करेगा भारत। हाल ही में निम्नलिखित में से कौन सा देश उष्णकटिबंधीय चक्रवात माओन की चपेट में आया है? Which of the following country has been hit by tropical cyclone Ma-on recently? हाल ही में निम्नलिखित में से कौन सा देश उष्णकटिबंधीय चक्रवात माओन की चपेट में आया? ब्राजील, मेडागास्कर, मैक्सिको या फिलीपींस? तो फिलीपींस इसकी माओन की चपेट में आया है, डी आंसर हो जाएगा इसका। हाल ही में उष्णकटिबंधीय चक्रवात माओन उत्तरी फिलीपींस में आया। निम्न वायु दाब केंद्र, तेज हवाएं, बंद निम्न स्तरीय वायुमंडलीय परिसंचरण और गरजदार सर्पिल झंझावात के साथ भारी बारिश आदि उष्णकटिबंधीय चक्रवातों की कुछ प्रमुख विशेषताएं होती हैं। हाल ही में भारत, भारतीय सेना ने किस राज्य में सुखताबा नदी पर 150 वर्ष पुराने बेली ब्रिज का पुनर्निर्माण शुरू किया? Recently in which state Indian Army started the reconstruction of 150 years old Bailey Bridge over Sukhtaba River? Gujarat, Punjab, Madhya Pradesh या राजस्थान? भारतीय सेना ने स्टार्ट किया है एक सौ, एक सौ पचास साल पुराना बेली ब्रिज का पुनर्निर्माण। तो कहाँ, कहाँ किया है, किस राज्य में किया है, ये बताना है। गुजरात, पंजाब, मध्य प्रदेश या राजस्थान। तो ये हुआ है मध्य प्रदेश में स्टार्ट, सी आंसर हो जाएगा इसका। भारतीय सेना ने मध्य प्रदेश की सुखताबा नदी पर 150 वर्ष पुराने बेली ब्रिज का पुनर्निर्माण शुरू किया, जो अप्रैल में क्षतिग्रस्त हो गया था। इस ब्रिज से भोपाल नागपुर राजमार्ग 69 यानी कि एन एच 69 गुजरता है। तो एन एच 69 कौन सा है? भोपाल नागपुर वाला जो राजमार्ग है। हाल ही में सुप्रसिद्ध व्यक्तित्व बीबी लाल का निधन हो गया है। वे थे Recently famous personality Bibi Lal passed away, he was संगीतकार, चित्रकार, डॉक्टर या पुरातत्वविद, म्यूजिशियन, पेंटर, डॉक्टर और आर्कियोलॉजिस्ट।
हाल ही में सुप्रसिद्ध व्यक्तित्व बीबी लाल का निधन हो गया, वे क्या थे? तो वे थे पुरातत्वविद। डी आंसर हो जाएगा इसका। पुरातत्वविद थे वो बीबी लाल, जिनका हाल ही में निधन हुआ है। प्रसिद्ध पुरातत्वविद ब्रजवासी लाल या बीवी लाल का 10 सितंबर 2022 को निधन हुआ। बीबी लाल पुरातत्व के साथ साथ राजनीतिक क्षेत्र के भी प्रसिद्ध व्यक्तित्व थे। उन्होंने वर्ष 1970 के दशक में के मध्य में राम जन्मभूमि स्थल पर खुदाई का नेतृत्व किया था और 2021 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था उनको। बीबी लाल 1968 से 1972 के बीच भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के महानिदेशक रहे और उन्होंने हड़प्पा सभ्यता तथा हिंदू महाकाव्य महाभारत से जुड़े पुरातात्विक स्थलों पर बड़े पैमाने पर काम किया था। इनका जन्म जन्म जो है 1921 में उत्तर प्रदेश के झांसी में हुआ था। तो आज की वीडियो में इतने रखेंगे। उम्मीद है कि क्वेश्चन पसंद आए होंगे। बाकी आपसे मिलेंगे नए क्वेश्चन के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए बाय। Thanks for watching.